हेलो एवरिवन, वेलकम टू माई यूटूब चैनल, गीता सिंग के यूटूब चैनल पर आप सबका बहुत स्वागत है आज लेके आई हूं मैं ऐसी रेसिपी जिसे देखके आप मैचान नहीं पहेंगे कि ये कौन सी स्वीट है तो आओ देखते हैं ये स्वीट कैसी है और कौन सी है, कैसे बनेगी और इसे बनाने के लिए मैं क्या क्या चाहिए तो प्लीज मेरी वीडियो को लास तक जरूर देखे और वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूले तो फ्रेंट्स आज हम बना रहे हैं ऐसी स्वीट जिसे हम वर्ट में भी खा सकते हैं और जब चाहें बना सकते हैं घर में जब भी आपके बस लौकी पड़ी और स्वीट खाने का मन हो तो जट से बनाए तो आज हम बना रहे हैं लौकी की बर्फी तो बर्फी बनाने के लिए सबसे पहले हम एक लौकी लेंगे और लौकी को इस तरह से हम छील लेंगे तो यह मैं लौकी को छील रही हूँ, देखो मैंने इसे छीले, इसे अच्छे से छीले कि उसमें कहीं भी इसका हाट बन ना हो, छिलका ना हो क्योंकि आज हम बना रहे हैं एकड़म साफ्ट मूं में घुल जाने वाली लौकी की बर्फी और आप इसके आगे और पीछे के जो पार्ट से हैं उसको हम काट देंगे और सेंटर से इस तरह कट करके हम जो इसके बीज होते हैं लौकी के अंदर उन सब को निकाल देंगे तो यह मैंने लौकी के इस तरह से चाको और स्पून की हैल से सारे बीज निकाल दिये हैं थोड़े हाट जरूर होता है क्योंकि एक दब कच्ची लौकी है पर फिर भी जो इसके बीज है आप उनको निकाल दें क्योंकि जब भी हम स्वीट बना रहे होते हैं जब मुह में आएंगे तो अच्छे नहीं लगेगे तो यह देखो मैंने यह सारी लौकी के बीज निकाल दिये हैं और शील भी लिया है अब हम इसे ग्रेट करें तो आज बन रही है हमारी रत में खाने वाली बर्फी जो एकदम एनरजी देती है और एकदम आईरन से भर पूर होती है तो यह देखो ग्रेटर से मैंने इसे अच्छे से कदूकस कर लिया है बिल्कुल छोटी वाली तरफ से और आब हम इसकी बनाएंगे बर्फी तो सबसे पहले हम यह जो हमने ग्रेट की हुई लौकी है उसे साइड में रख देंगे और एक कड़ाई में हम तीन कटोरी चीनी क्यूंकि हम बनाएं एक की बना रहे हैं एक क्ली लौकी की बर्फी है तो यह मैंने 3 कऔर हो चीनी डाल दी है और इसमें 1 2 ौत पर दीजानी तो हमें इसे ज्याधा चासनी नहीं बनानी है है हमें स्रहरे चीनी को फिगलाना इक तरह से की सारी चीनी पानी में और थोड़ा चिप-चिपापना आ जाए तो इह देखो अच्छे से चास ने पक चुकी और इसमें और अग्दम चिप-चिपापना आ गया है तो अब इसमें हम लौकी जो ग्रेट की हुई है इसे डाल देंगे और हमारी sweet बनने के लिए तयार होने लगी चीनी ओलोकी अच्छे से mix हो गए है और यह मेरे पास milk powder तो यह मैंने एक कब milk powder इसमें डाल दिया है और अब इन तीनों चीजों को अच्छे से mix करेंगे हम इन तीनों चीजों को तब तक पकाएंगे जब तक यह अच्छे से mix ना हो जाए और एकदम dry ना हो जाए तो इन तीनों चीजों को continue चलाते हैं अगर आप नहीं चलाएंगे तो जो हमारे में milk powder डाला है वो कड़ाई में लगने लगेगा आप चाहें तो milk powder की जगा खुवा भी डाल सकते हैं लेकिन milk powder डालने से इसके अंदर एक तो softness आएगी और और भी हमारी लौके की बर्फी टेस्टी लगेगी यह खुवे की requirement को पूरा करता है अगर आपके बस खुवा ना हो तो आप milk powder डाल सकते हैं अब यह तीनों चीज़ें अच्छा से mix हो गई है तो इसमें हम softness के लिए और shining के लिए डाल रहे हैं गी तो यह मैंने एक चमच घी डाल दिया है और इसे अच्छा से mix कर देंगे है तो आज बन रही है वर्त वाली बर्फी लौकी की बर्फी जो है बहुत इसी तो इस तरह पैन चोड़ने लगी है अब यह हमारी सारी चीज़ें mix होकर तो हमारा mixture बिलकुर एकदम तयार है और आप हम गैस को कर देंगे बन तो यह मैंने गैस को कर दिया है बन और इसे थोड़ा सा होने देंगे ऐसे ही ठंडा और अब यह लेंगे हम एक थाली और इस थाली में हम ल देंगे तो यह बन के तयार होने वाली है थोड़ी ही देर में आपकी फेवरेट सबकी पसंद्दा लौकी की बर्फी वर्थ की special बर्फी आप जिसे किसी भी वर्थ में खा सकते हैं आप इसे अच्छी तरह से spread कर दें सारी को फैला देंगे थाली में हम तो यह अच्छे से फैला दिया है अब साथ ही में हम इसके उपर डाल देंगे ड्राइफूट आपको जो भी ड्राइफूट डालने हो आप इसके उपर डाल सकते हैं तो मैं बदाम डाल रही हूं इसके उपर जिसको मैं ने चोटा चोटा पतला पतला चाको से कट किया तो मेरी वीडियो को लाइक, कमेंट, शेर करना ना भूले. Enjoy लौकी की बर्फी. See you. Bye-bye. Take care. Thanks for watching. Geetha Singh recipe. See you.